एक बार इस तरहा पालक पनेर की सबजी बना कर देखो, रेस्टोरांट से भी अच्छी ये घर पे बनके रेडी होगी। इसके लिए सबसे पहले दो बंच पालक को अच्छे से पाने से दो तिन बार वाश कर लेना है। बाद में गरम पानी में पालक, एक बड़ी प्याज, दो टमाटर, पांच लेसुन की कलिया, वन फोर्थ कप काजू और दो तिखी वाली हरी मिर्च डाल देंगे। आपको ज्यादा तिखा चाहिए तो थोड़ी ज्यादा हरी मिर्च भी आड़ कर सकते हो। इसे हमें 2-3 मिर्च बॉयल करना है। पेस्ट बनाई थी उसे डाल देना है। इस पेस्ट को अब हमें लो फ्लेम पर पकाना है। 3-4 मिनिट बाद इसमें कसूरी में थी गरम मसाला और थोड़ी हल्दी आड़ करने के बार फिर से लो फ्लेम पर 4-5 मिनिट तक सौते कर लेंगे। अब हमने जो पालक की पेस्ट बनाई थी उसे अड़ करेंगे। इसे भी हमें लो फ्लेम पर पकने देना है। तब तक हम 300 गरम पनीर को हाई फ्लेम पर ओयल में अच्छे से गुल्डन ब्राउन होने तक सौते कर लेंगे। अब पनीर भी हो गया है तो इसे निकल कर गरम पानी में डालेंगे ताकि वो अंदर से भी सौफ्ट बना रहे। यहाँ पर ग्रेवी को पकते हुए भी 5-7 मिनिट हो गया है तो अब हम इसमें नमक, ग्रेट किया हुआ पनीर, फ्राई किया हुआ पनीर और फ्रेस क्रिम एट करके सबको हलके हाथों से अच्छे से मिला लेंगे। अब दो चमच गरम ओल में जीरा, हिंग, दो चमच बटर और गार्लिक डाल कर सेख लेंगे। बाद में ग्यास बन करने के बाद उसमें अधी चमच कास्पी रेट चिली पावडर एट करके जो तड़का है वो सबजी में एट कर देंगे।